नमस्कार दोस्तों, आज हम दरारों के बारे में बात करेंगे जो प्रीपस पर होते हैं। प्रीपस ये एक भाग ऐसा है कि जो हमेशा हलता रहता है और वहाँ पर गंदगी जमा होता है, स्मेगमा जमा होता है, सफ़ेद सफ़ेद गंदगी जो है वो जमा होता रहता है और वो जो है ये नेचुरल है, लेकिन वहाँ पर जो इन्फेक्शन हो जाता है डायबिटीज़ की वजह से या वहाँ पर शुगर की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पर जो ज़्यादा इन्फेक्शन की मात्रा बढ़ जाती है, संक्रमण हो जाता है और जो स्मेगमा है उसमें ज़्यादा इन्फेक्टिव मटेरियल जमा हो जाता है तो वहाँ पर सूजन आ जाता है, लाली पैदा हो जाती है और जो लिंग का चमड़ा है उससे सटा हुआ रहता है तो वहाँ इन्फेक्शन या संक्रमण की वजह से वहाँ पर छोटे छोटे आँखों को ना दिखने वाले ज़ख्म होते हैं और वहाँ पर फाइब्रोसिस होने की वजह से चमड़ा टाइट हो जाता है। ऐसा जब चमड़ा पीछे लेने की कोशिश किया जाता है तब वो वहाँ पर लचीला ना होने के कारण वहाँ पर खींच जाता है और खिंचाव और तनाव की वजह से वहाँ पर ज़ख्म पैदा हो जाते हैं। ज़ख्म पैदा होने के बाद वहाँ पर बड़ी बड़ी दरारें हो जाती हैं और वो फिर से संक्रमित हो जाती है, मतलब इन्फेक्ट हो जाती है। इन्फेक्शन की वजह से, डायबिटीज़ की वजह से वहाँ पर चमड़ा पहले से ही टाइट होने की वजह से और उसे ज़ोर से लिंग के सुपारी के ऊपर खींचने से वहाँ पर तनाव पैदा हो जाता है। जब लिंग खड़ा हो जाता है, तनाव अवस्था में आ जाता है तो उस समय वहाँ पर इन्फेक्शन होता है, इसलिए वजह से फाइब्रोसिस की वजह से वो पीछे जाने में दिक्कत होता है और ऐसी स्थिति में बहुत से लोग उसे ज़बरन या ज़बरदस्ती उसको पीछे करते हैं और पीछे करते समय वो आसान शब्दों में कहा जाए तो फट जाता है। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हम वीडियो आपको दिखा रहे हैं कि कैसे ये चमड़ा पीछे जाते समय वहाँ लाली पैदा हो जाता है, वहाँ ज़ख्म पैदा हो जाते हैं, दरारें पैदा हो जाती हैं, तो ये सब इन्फेक्शन की वजह से होता है और वहाँ पर साफ़ सफाई ना रखने की वजह से होता है। जो सफ़ेद स्मिग्मा जमा हो जाता है वो अच्छी तरह से साफ़ ना करने की वजह से ये सब प्रॉब्लम्स पैदा हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में सब पुरुषों को रोज़ उसको साफ़ रखना चाहिए। वहाँ पर जो स्मेगमा जमा होता है वो हमेशा रोज़ अच्छे से साबुन से साफ़ करना चाहिए, जैसे कि एडिट सोप हो गया या कैंडिड सोप हो गया या केटो सोप हो गया, किसी भी सोप से अच्छी तरह से उसको साफ़ रख सकते हैं, उसको अच्छी तरीके से आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये बार बार ना हो, आपको एक बार शुगर भी चेक करना चाहिए। दरारें जब पैदा हो जाती हैं तब बहुत बार लोगों में डायबिटीज़ है ऐसा देखा जाता है, तो आप अपना शुगर भी चेक कर लीजिए खाली पेट या खाने के बाद या रैंडम, और साथ में H B A one C test भी करवा लीजिए, क्योंकि ये दरारें जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं तो आगे जो आपको वीडियो हम दिखा रहे हैं उसमें दिखाया जाता है कि दरारें उस आदमी ने उस समय ठीक नहीं करने के बारे में सोचा, इसलिए उसकी दरारें बढ़ गई और वहाँ पर बॉडी ने फाइब्रोसिस जमा कर दिया। फाइब्रोसिस जमा करने से वह उसका जो लचीलापन था वो निकल गया और लचीलापन निकल जाने की वजह से उसमें phimosis डेवलप हो गया। तो एक बात आप ध्यान रखिए कि डायबिटीज़ मतलब शक्कर की बीमारी या ज़्यादा शुगर होने पर वहाँ पर इन्फेक्शन होने का चांस बढ़ जाता है, वहाँ पर लाली पैदा हो जाती है, सूजन आ जाती है और छोटी-छोटी दरारों से बड़ी बड़ी दरारें हो जाती हैं। और बड़ी दरारें होने के बाद बॉडी क्या करता है, उसको ठीक करने की कोशिश करता है, लेकिन उस समय वहाँ फाइब्रोसिस जमा कर देता है। और फाइब्रोसिस जमा करने से क्या होता है, उसका लचीलापन निकल जाता है, मतलब जो आगे पीछे आसानी से होने वाला था लेकिन वो होना बंद हो जाता है। तो इस ऐसी स्थिति को phimosis ऐसा बोलते हैं। तो फिर ऐसा अगर हो गया तो फिर आपको ऑपरेशन करना पड़ेगा। लेकिन अगर ये पहली दरारें हैं, छोटी सी दरारें हैं, डायबिटीज़ है, तो अपना जो शुगर है अच्छे से कंट्रोल करके ये जो दरारें हैं दवाई से और विशेष व्यायाम से ठीक किया जा सकता है। ये जो दवाई होती है वो लगाने वाला दवाई है, खाने वाला दवाई है, जो कि जो ज़रूरतमंद है उसके अनुसार उसको चेकअप करके हम दे सकते हैं। ये दे लेने से आपका ये जो दरारों का प्रॉब्लम है ये ठीक हो सकता है। क्योंकि अगर आपने समय रहते उसको ठीक नहीं किया तो फिर ये जैसे मैंने बताया वीडियो में भी दिखा रहा हूँ कि जैसे जैसे वो बढ़ता जाता है तो वो लचीला ना होने के कारण वहाँ जम जाता है, सिकुड़ जाता है और phimosis पैदा कर देता है। अगर आपको phimosis हो गया, जैसे वीडियो में हम दिखा रहे हैं, तो phimosis होने के बाद तो फिर आपको ऑपरेशन ही करना पड़ता है, दूसरा कोई इलाज नहीं होता है। phimosis का जो ऑपरेशन है उसे circumcision बोलते हैं। ये तो आपको सबको मालूम है, हमारे चैनल पे उसके सब वीडियोस भी हैं, आपको लिंक भी मैं नीचे दे रहा हूँ। तो याद रखिए दोस्तों, अगर दरारें शुरुआत में हैं तो आप जल्दी से उसका मेडिकल ट्रीटमेंट अवेलेबल है वो करके उसको ठीक कर सकते हैं। अगर आपने उसे बढ़ने दिया, समय रहते ट्रीटमेंट नहीं किया, तो उसका आगे जाके phimosis होगा और आपको ज़रूर ऑपरेशन की सलाह देना पड़ेगा, ऑपरेशन आपको करना पड़ेगा। तो ये बात आज मैंने आपसे बतानी चाहिए। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। कृपया इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।